फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं दो गिलास चावल, सेम गिलास है, आप देख रहे होंगे। और ये जो डेली रूटीन में हम चावल खाते हैं ना, वही चावल है, ये सोनम चावल है। तो आप घर पे जो भी चावल खाते हैं आप उसी चावल का बना के देखिएगा। तो ये मोटा चावल नहीं है, पतला ही चावल है, तो आप किसी भी चावल का बना सकते हैं, कोई सा भी चावल हो प्रेशर कुकर में अच्छे से बन जाएगा। अब एक बर्तन लेंगे और इसमें हम दोनों गिलास का चावल डाल देंगे। तो जब भी आप प्रेशर कुकर में चावल बनाएं तो किसी भी गिलास से, कटोरी से, कप से नाप के ही लीजिएगा, तभी आप पानी की सही मात्रा मतलब डाल पाएंगे। अब चावल को हम अच्छे से धो लेंगे। तो चावल को भिगो के छोड़ना नहीं है, आप चावल को डायरेक्ट पानी डालिए और धो लीजिएगा। तो इसे कम से कम तीन बार हम धोएंगे चावल को, ताकि इसका जो पॉलिश है ना चावल का, वो अच्छे से निकल जाए। जब तक इसमें साफ पानी ना आ जाए तब तक इसे अच्छे से धो लीजिएगा हल्के हाथों से रब करके। अब यहाँ लिया है तीन लीटर वाला प्रेशर कुकर। तो इसमें ना तीन से चार गिलास तक चावल, जो गिलास मैंने यूज़ किया है आज, इस गिलास से चार गिलास चावल इसमें पूरा फुल ऊपर तक बन जाता है। लेकिन अगर उससे ज़्यादा बनाना हो तो फिर आपको पाँच लीटर का कुकर लेना पड़ेगा। तो पूरा चावल हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। तो दो गिलास चावल लिया है, तो मैं आपको बताऊंगी कि दो गिलास चावल के लिए आपको कितना पानी डालना है ताकि आपका चावल जो है गीला ना हो या फिर कच्चा ना रह जाए, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो बस जिससे हम चावल लिए हैं उसी से हम पानी की नाप करेंगे। तो चलिए पानी डाल लेते हैं। तो दो गिलास चावल के लिए हम यहाँ साढ़े तीन गिलास पानी डालेंगे। कई बार होता है कि जैसे दो गिलास के लिए चार गिलास पानी डाल देते हैं, मतलब डबल डाल देंगे, तो क्या होता है ना कि चावल तो पक जाता है लेकिन उसमें ना हल्का सा गीला पानी पानी रहता है, फ्रेश चावल बनकर तैयार नहीं होता है। और इस तरह से बनाएंगे ना तो आपका चावल जो है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। तो इसमें हमें दो गिलास चावल के लिए साढ़े तीन गिलास पानी डालना है। तो ये देखिए तीन गिलास डाला और ये आधा गिलास पानी मैंने लिया है, इसे भी इसमें डाल देंगे। और अगर आपके यहाँ जैसे नमक डालते हैं चावल में तो आप इसी टाइम पे नमक डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं बिना नमक के प्लेन बना रही हूँ। अब इसे हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे और गैस का फ्लेम ना हाई से हल्का सा कम रखेंगे, मतलब हाई से हल्का सा कम, मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा। और इसे हम एक सीटी लगाएंगे, एक सीटी से ज़्यादा हमें नहीं लगाना है। तो चलिए अब सीटी आने का इंतज़ार करते हैं। और एक सीटी आने के बाद में गैस को आपको तुरंत से बंद कर देना है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि दो सीटी ना लगे। और जब फिर एक सीटी लग जाए उसके बाद में जब कुकर अपने आप से ठंडा हो जाएगा तभी हम फिर कुकर को खोलेंगे। इसके पहले कुकर को हमें नहीं खोलना है। और अगर आपको जल्दी है कुकर खोलने की मान लो, तो फिर आप दो सीटी लगाइएगा और फिर आप जैसे सीटी को ऐसे उठा के और कुकर आप खोल सकते हैं। लेकिन यहाँ मैंने एक सीटी लगाया था और कुकर जब ठंडा हो गया इसके बाद मैंने इसे खोला है और ये देखिए हमारा चावल जो है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो गया। न ये ओवर कुक हुआ है ना ये गीला है, एकदम अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। तो आप एक बार ज़रूर से बनाइएगा। अगर आप प्रेशर कुकर में चावल नहीं बनाते हैं तो आप ना एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और इस तरह से प्रेशर कुकर में चावल बनाने से गैस की काफ़ी बचत हो जाती है, समय भी बहुत कम लगता है। तो आई होप आपको आज की ये चावल वाली रेसिपी पसंद आए। और अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।